Hello and welcome friend, मेरा नाम है करण और आप सभी देख रहे हैं Technical KKD. फ्रेंड्स, आज की वीडियो आप सभी के लिए काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाली है, क्योंकि फ्रेंड्स आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि फ्रेंड्स आप कैसे फेसबुक के मैसेज रिक्वेस्ट को कैसे चेक कर सकते हैं। अगर फ्रेंड्स आपके किसी भी दोस्त ने आपको फेसबुक पर कोई भी मैसेज किया हुआ है तो वो हाइड वाले मैसेज को कैसे चेक कर सकते हैं, मैसेज रिक्वेस्ट को कैसे देख सकते हैं, चलिए आज की वीडियो में मैं आपको बता देता हूँ। आपको सबसे पहले अपने मोबाइल फ़ोन में करना क्या है, फेसबुक को करना है ओपन। फेसबुक को ओपन कर देने के बाद कुछ इस तरह का पेज ओपन होके आ जाता है। अब फ्रेंड्स आपको राइट साइड में एक मैसेंजर का ऑप्शन देखने को मिल रहा है, जिस पर आप अपने किसी भी फ्रेंड्स को मैसेज करते हैं उस वाले मैसेंजर को ऊपर से राइट साइड पर आपको कर लेना है उसे ओपन। तो कुछ इस तरह का पेज ओपन होके आ जाता है। अब फ्रेंड्स आपको सबसे ऊपर राइट साइड में एक सबसे ऊपर सेटिंग का आइकन देखने को मिल रहा है, उस पर करना है क्लिक। जैसे ही इस पर क्लिक कर लेंगे तो आपके मोबाइल की स्क्रीन पर आपको तीन ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं। अब आपको यहाँ पर दूसरा ऑप्शन देखने को मिल रहा है मैसेज रिक्वेस्ट का। आपको दूसरे वाले ऑप्शन मैसेज रिक्वेस्ट के ऑप्शन पर करना है क्लिक। जैसे इस पर क्लिक कर देते हैं तो अगर फ्रेंड्स आपके फेसबुक पर किसी भी फ्रेंड्स ने आपको मैसेज रिक्वेस्ट भेजी होगी, मतलब कि सीधा डायरेक्ट ही मैसेज किया होगा, तो वो आपको यहाँ पर शो कर जाएगा। अगर नहीं किया होगा तो आपको यहाँ पर शो नहीं करेगा। तो मेरे फेसबुक के फ्रेंड्स ने किसी ने भी मुझे यहाँ पर मैसेज रिक्वेस्ट नहीं भेजी है, इसलिए यहाँ पर शो नहीं कर रहा है। अगर आपको किसी भी फ्रेंड्स ने आपको भेजी होगी तो आपकी यहाँ पर शो कर जाएगा फ्रेंड्स।